नमस्कार दोस्तों क्राफ्टी लॉप में आपका बहुत बहुत सौगत है आये दिखते हैं कि हमारी अपनी डिजाइन की हुए कैंडल कैसे बनाएं हाउ तु मेक अवर ओन कैंडल डिजाइन यूजिंग टिशू नैपकिन इसके लिए हमें जो सामान चाहिए कैंडल, टिशू पेपर, नैपकिन, बटा पेपर, सीजर और हेर ड्रायर ये नैपकिन मैंने ले लिया इस पर अलग-अलग डिजाइन है आप इसके चोटे पीस कट करके भी कैंडल पे लगा सकते हैं अकरडूं टू इसके साइथ ऐसे चोटे-चोटे पीस कट करके भी आप लगा सकते हैं जैसे ये बड़ी कैंडल है तो इस पे बड़ा ट्री आ सकता है इस पे एक ट्री अरसानी से आ जाएगा तो हम इसको कट कर लेंगे और इस प पूरे के पूरे हाब भी लगा सकते हैं और पीसे में भी लगा सकते हैं उससे पहले, इसको लगाने से पहले हमें इसके parts निकालने पड़ेंगे इसके 3 layer होते हैं तो हम पहले 2 layer निकाल लेंगे उसके लिए एक छोटा सा cut कर लेंगे और फिर पहना लेयर हमने यह निकाला बटर पेपर को मैं साइड में रख देती हूँ इस तरह से यह ऐसे ही और एक लेयर निकलेगा और यहने दो हमारा दोस्राँ और यहन隨िए और देता यह दो लेहर हमारे निकले अब टिश्यू पेपर का यह पार्ट हमें लेना है और यह सिधा करके ले लिया मैंने इसके छोटे-छोटे अब पीसिस हमें कट करने हैं जो के हम कैंडल पर लगाएंगे जैसे यह मैंने पीसिस कट कर लिये हैं अब चाहे तो पूरा भी पूरी भी पूरे कैंडल को भी भर सकते हैं एक ही डिजाइन से अभी मैं चेक कर दियूं कि यह कहां पर अच्छा लगेगा तो मैं सीधी साइट से ही लगाना है और यह बटर पेपर लिया मैंने पहले मैंने पिक्चर को फिक्स किया कि मुझे यह कहां पर चाहिए कैंडल पर रखके और फिर मैंने बटर पेपर उपर से रख दिया तकि वह ज्यादा मेल्ट ना हो या उसको कुछ खराब ना हो और इजनल शेप कैंडल का इसलिए मैंने उसको बटर पेपर को लगाया है अच्छे से प्रेस करके ले लिया और नैपकिन मेरे हाथ हो एक हाथ जो है उसको ढख लिया क्योंकि हीट ड्रायर के पहुंच ज़्यादा लगे गया अब मैंने हीटर वह ड्रायर स्टार्ट कर दिया है और दीरी दीरी उसका कलर चेंज होता जाएगा किया रहे हूं अच्छे से चिपक रहा है मैं इसको पूरा होने तब करती रहाँगी आप थोड़ा दूरी से भी इसको ड्रायर से ड्राय कर सकते हैं क्योंकि मेरा बहुत पुराना है राय तो मैं इसको बहुत नजदीक से कर रही है इसको अच्छे से प्रेस करूंगे ताकि वह कहीं छूटने जाएं कॉर्णर में सब जगर से उसको अच्छे से प्रेस करना है और फिर से ड्रायर से एक बार उसको अच्छे से करना है इसके डंडी अभी मैंने नहीं लगाई है तो एक बार हम देखते हैं कि यह ठीक से बैठा है या नहीं उसके बाद हम इसके डंडी भी लगाएंगे तो यह अच्छे से हो गया है अच्छे से चिपब गया है मैंने इस पे ऐसे किया है आप टिश्यू पेपर पे प्रिंट करके लाइए अपना खुद का फोटो और आप फोटो भी इसी तरह कैंडल पे उसकी इमेज उतार सकते हैं वह बहुत अच्छा gift item भी हो जाए रहा है तो मैंने डंडी ऐसे cut करके लगाई और फिर से वही सेम प्रोसेस किया उसको ड्रायर से गरम हवा दे रहे हैं और हर तरह से कोशिश कर रहे हैं कि वह अच्छी तरह से चिपब जाए हर कोने में साइर्स में कहीं एक्स्ट्रा का जो pieces है उस पर उसको अच्छे से दबा के बार घिस रहे हूं ताकि जब तक वह गरम है तब तक वह अच्छे से set हो जाए कहीं उपर से कहीं नीचे आ ऐसे ना हो और मैंने अच्छे से candle को भी set कर रहे हूं ताकि कहीं से अगर melt हो गया हूं तो वह finish उसकी अच्छी रहें कुछ उ इस तरह से हमारा ready हो जाएगा इसी तरह से मैं यह दूश्रा भी लगा लूँगी और मेरी candle अच्छे से बन जाएगी से उसी तरह से जैसे हमने पहले किया मैं इसको भी उसी तरह से कर देंगी अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा हूं मेरे वीडियो अच्छे लगे हूं तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बहुत सारे लाइक्स और बहुत सारा शेयर केजिए थैंक यू झार सांस का वड़ मेरी मेरा चैनल अच्छा पुम अच्टनर भाल लाइका झालände हुपती हमें। झाले शाले सांस करदाब कीज्ब मेरी पूले भाली कीजिए उसी आपकोष्छे के वरन प्लाव जूम झाल झाल झाल